सब्सक्राइब कीजिए हेल्थ केर टिप्स इन हिंदी यूट्वीब चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट आरुवेदिक हेल्ट टिप्स वीडियों सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तों मैं प्रभीड और स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में जिसका नाम हेल्थ केर टिप्स इन हिंदी है दोस्तों आज मैं आप सब के लिए एक बेहदी महत्पूर टॉपिक को लेकर आया हूँ जी हाँ दोस्तों आज हम जानेंगे पपीता खाने के फाइदे के सम्मंध में दोस्तों पपीता कई रोगों का काल है जी हाँ दोस्तों पपीता एक फल ही नहीं बलके एक आरुवेदिक औसधी भी है इसके परियोग से आरुवेद में बड़ी-बड़ी बीमारियों का इलाज किया जाता है तो दोस्ते आप जानना चाहते हैं कि पपीते दुवारा कौन-कौन से रोगों का इलाज किया जाता है और आप भी अपने घर पर ही इसके सेवन से अपने रोग का इलाज कैसे कर सकते हैं तो इस वीडियो को लाज तक का देखते रहे हैं। चलिए अब बात करते हैं आज के अपने टॉपिक पर दोस्तों इस पौश्टिक और रसीले फल से कई विटामिन्स मिलते हैं। नियमित रूप से खाने से सरीर में कभी विटामिन्स की कमी नहीं होती। बीमार ब्यक्ति को दिये जाने वाले फलों में पपीता भी सामिल होता है क्योंकि इसके एक नहीं अनेक फाइदे हैं। पपीते में प्रचूर मात्रा में विटामिन A, विटामिन B और विटामिन C के साथ कुछ मात्रा में विटामिन D भी मिलता है। पपीता पेपसीन नामक पाचक तत्रों का एक मात्र प्राक्रितिक सोथ है। जी हां दोस्तों पपीता एक मात्र ऐसा फल है जिसमें पेपसीन नामक तत्तों पाय जाता है इसके अलवा इसमें फास्पोरास, प्रोटाइसियम, आइरन, एंटी आक्सिडेंट, कार्बो हाइडरेट और प्रोटीन भी होता है पपीते के इनहीं गुणों के कारण एक रोग भी दूर होते हैं पपीता पेट के तीन प्रमुख रोग आम, वात और पित तीनों में ही बहुत ही लाप पहुचाता है यह आतों के लिए उत्तम होता है पपीते में बड़ी मातरा में बिटामिन ए होता है इसलिए आखों और तोचा के लिए बहुत ही अच्छा मना जाता है इससे आखों की रोशनी तो अच्छी होती ही है तोचा भी स्वच्छ और चमकदार बनी रहती है पपीता सौंदर्य का प्रतीक है जी हां दोस्तों यही कारणह की आयरुएद में कहा गया है कि पपीते के सेवन से बुढ़ापा जल्दी नहीं आता है चेहरे की जू पपीते के गुदे को निकाल कर और अच्छी तरह गुथ कर राद को सोते समय अपने चेहरे पर मलें और उसे सुबह धोकर देशी घी के साथ मालिस करें तो मातर एक मास में चेहरे की सारी जूड़ियां और दाख साफ हो जाएंगे इसकी अनवा पपीता पथरी के उप्चा सिकायत है उन्हें पपीते का सिवन जरू करना चाहिए तो आएए जानते हैं कि पपीते द्वारा पथरी रोग का इलाज कैसे करते हैं इसके लिए मादा पपीते नोट दिस पॉइंट मादा पपीते के ब्रिच की जड़ को सुखा कर उसे अच्छी तरह से कूट पीस कर छा सिकायत अर्था जिन्हें मल त्याग करने में कटनाई हो प्राय कपज की सिकायत छोटे बच्चों में देखने को मिल जाती है कपज रोगी कच्छे पपीते को सुबह खाली पेट खाएं तो कपज दूर हो जाती है इसके अलावा पपीता को सुबह निहार मुख 250 ग्राम चि आएगा इसके अतरिक पपीता दूर्ध व्रिधी में रामबाड असधी के रूप में कार्य करता है कई अरतों के बच्चे होने पर दूर्ध बहुत कम उतरता है जिससे बच्चे का पेट नहीं भरता और वह रोता रहता है ऐसी अरतों को कच्छे पपीते की सबजी बना कर दोनों समय खिलाने से दूर ठीक से आने लगता है दोस्तों बढ़ती उम्र के साथ साथ हमारे सरीर की हड्डियों में जो छोटे छोटे छिद्र होते हैं उनके डायमेटर हमारे उम्र के साथ बढ़ने लगते हैं और इसमें कोई घवराने की बात नहीं है ये सब के साथ होत से हड़ीयों में छिद्र के डाइमीटर बढ़ने के कारण हमारी हड़ीयां कमजोर हो जाती है पूर्सों के कमप्रीजर में महिलाओं में घटना बहुत तेजी से होती है इसका प्रमुक कारण है महिलाओं में मासिक धर्म यानि मेंसूरेस्नल साइकल अर्थात हर महीने यमसी क आना जिसे ब्लड के साथ सरीर से आईरन और कैल्सियम भी सरीर से बाहर निकलता है अब आप समझ गये होंगे कि पूर्सों की तुल्ला में महिलाओं की हड़ीयां ज्यादा कमजोर क्यों हो जाती है अधा यदि आप जानना चाहते हैं कि आपकी हड़ीयां मजबूत बनी रह पात होने की आसंका बढ़ जाती है इसके अधरिक पपीते में एंटी इंप्लेमेंटरी कैंसर रोधी और हिरिंग प्रॉपर्टी भी होती है जी हां दोस्तों जीन लोगों को बार बार सर्दी खासी होती रहती है उनके लिए पपीते का नेमिस सेवन काफी लापकारी होता ह इससे यूमीन सिस्टम मजबूत होता है इसमें बढ़ते बच्चों के बेहतर विकास के लिए जरूरी पोसर तत्त पाये जाते हैं सरीर का पोसर देने के साथ साथ ये रोगों को दूर भगाता है जी हां दोस्तों पपीता कोलेस्टराल लेबल को कम करता है अगर आप सबता में कम से कम चार से पांस दिन पपीते का सेवन करते हैं तो आपका कोलेस्टराल लेबल कम हो जाएगा जो कि आपकी रक्त नलियों में कोलेस्टराल के ठक्के नहीं बनने देता जिससे उच्छ रक्त चाब हिर्दय रोग दिल का रोग तथा हार्ट अटेक का खत्रा टल जात जिन ब्यक्तियों को या महिलाओं के सरीर में सूजन की समझ्या हो वे ब्यक्ति पपीते का सेवन कर सकते हैं इसके अलाव पपीता वजन को घटाने में काफी लागदायक माना जाता है एक मध्यमाकार के पपीते में मात्र 120-125 कलोरी एनरजी ही होती है कलोरी कम होने के करण ऐ इसे में अगर आप वजन घटाने की सोच रहे हैं तो आप अपनी डाइट प्लान में पपीते को जरूर सेवन करें इसमें मौझूद फाइबर्स वजन घटाने में मददगार होते हैं पपीता पेट को संक्रमर से बचाता है और सरीर के पाचन की छमता को सही रखता है साथ यह हमें सारे रूक रूप से भी मजबूत बनाता है जी हां दोस्तों नियमित रूप से पपीता खाने से बालों की जढने की समस्या चर्म रोग जुर्णियां पढ़ना बवासीर तथा अनियमित मासिक धर्म से समंधित समस्यां खत्म हो जाती हैं इसके अतरिक पपीते से और भी मारी में रेक्षा उप्टी खुमत बाव दूर रहें दोस्तों हमारे शरीर की प्रतिर अच्छा प्रडाली को मजबूत करता है जाहिर सी बात है यदि आपके शरीर में रोग प्रतिरएस्च्छा च्छमता अच्छी हो तो बिमारीं आप से खुद पे खुद रहें दोस्तों हमारे शरीर की प्रदिर अच्छा प्रडाली है हमें वाइरल इंफेक्शन और वाइरल विमारियों से बचाता है इसके अतरिक्त जिन महिलाओं को पेरियर्स के दौरान दर्द की सिकायत होती है उन्हें भी पपीते का सेवन जरूर करना चाहिए पपीते के सेवन से एक और जहां पीरियर्ड का साइकिन नियमित रहता है वहीं दूसरी और दर्द में भी अराम मिलता है इसके अतरिक्त पपीते का रस आत से संबंदित समस्याओं को दूर करता है और शरीर में बिसहले पदात को बाहर निकालता है दोस्तों पपीता एक ऐसा फल है जिसे बहुत कम होता है इसके अलावा जिसका डाजेस्टिव सिस्टम स्लो है अर्था जिने अकसर अपच की सिकायत होती है अर्था जिने खाना खाने के बाद उनका भोजन ना पच रहा हो अपच की सिकायत हो उन्हें पपीता खाना चाहिए इससे डाजेस्टिव सिस्टम करें आपका पहुमूल समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को लाइक करके आप हमारा मनोबल बढ़ा सकते हैं मैं हर रोज एक नए घरेलू नुसके आयरवेदा उपचाल होम रेमडीज वीडियो के साथ आता हूं दोस्तों अगर आप हमारे वीडियो को हम करें प्यर मैं हो अबrás Kent बां मैं रओने करके वीडियो के दोस्तों अर्द म Mob